हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल टिप्स लेके आई हूँ। आज मैं आपके लिए अदरक की चाय की रेसिपी लेके आई हूँ। इससे आपके गले की खराश होगी, बलगम है या फिर आपको खांसी हो रही है तो आपके गले संबंधी कोई भी परेशानी है तो इस चाय से दूर हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 2 इंच का अदरक लिया है, उसे क्लीन करके उसे छिलके हम निकाल लेंगे। तो मैंने सारे के छिलके निकाल लिए हैं। अब फ्रेंड्स, या तो आप इसे कद्दूकस करके यूज़ करें या फिर आप इसे कूट करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है। तो अब कद्दूकस हो गया है तो चलिए साइड रख देते हैं। कुछ और चीज़ें हम यूज़ करेंगे जिसका हम थोड़ा पाउडर बना लेंगे। इसके लिए मैंने ले लिया है 1 इंच का दालचीनी और 2 इलायची लेंगे और इलायची को हम खोल लेंगे, उसके बीज को हमें यूज़ करना है, उसके छिलके भी हम यूज़ करेंगे, फेंकेंगे नहीं। और 3 से 4 हम लौंग डाल देंगे और 4 से 5 हम काली मिर्च लेंगे, वो डाल देंगे। गोटा काली मिर्च है मेरा। और अब इसे हम कूट लेंगे, इसका थोड़ा पाउडर बनाना है हमें। तो आप देख सकते हैं थोड़ा हल्का पाउडर बन गया है। तो यहाँ हम एक पैन में 2 गिलास पानी ले लेंगे। अब हम इसे गर्म होने के लिए डाल देंगे। आप देख सकते हैं हल्का गर्म हो गया है तो हम इसमें अदरक ट्रांसफर कर देंगे और हमने जो कूट के रखा है वो भी हम इसमें सारा ट्रांसफर कर देंगे। और इसमें अब हम डाल देंगे 1/4 टी स्पून जितना हल्दी का पाउडर। इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अब हम इसमें उबाल आने देंगे। अब आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है तो हम 5 से 6 मिनट इसे बहुत ही अच्छे से उबाल लेंगे। इसके लिए आप आंच अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। जब तक ये उबल रहा है यहाँ हम एक और काम कर लेंगे। एक कप में हम आधा नींबू का रस डाल देंगे और इसी में हम डाल देंगे 1 टेबल स्पून जितना हनी।
इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ 5 मिनट हो गया है, बहुत अच्छे से ये उबल गया है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। और फ्रेंड्स, गर्मा गर्म हम इसे नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि हनी गर्म में यूज़ नहीं किया जा सकता है। जब तक ये पीने लायक गर्म ना रहे तब तक आप इसे कप में ऐड ना करें। और आप देख सकते हैं ये हल्का गर्म है। तो अब हम इसमें इसे कप में छान देंगे। किसी स्ट्रेनर से छान लें, फिर इसके बाद इसे डालें और इसके बाद बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लें। तो फ्रेंड्स, अब आपका हल्दी का चाय तैयार है सर्व करने के लिए। आप इससे गले से जुड़ी जितनी भी परेशानियां हैं सब इससे हल हो जाएगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर इससे आपके एक नई टिप्स लाई हूँ। आज मैं आपके लिए तुलसी के काढ़े की रेसिपी लेके आई हूँ। अगर आपके गले में खिचखिच हो रहा है, खड़ास है, बलगम है और सीने में अगर भारीपन लग रहा है तो ये tulsi ka kadha आपके लिए बहुत ही अच्छा है और आपकी ये इम्यूनिटी बूस्ट करने में भी आपकी हेल्प करेगा। और आपके गले संबंधी जितने भी परेशानियां हैं सबका हल है tulsi ka kadha. तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और घर के अवेलेबल सामान से ही बन जाएगा। इसके लिए मैंने पैन में 2 कप पानी ले लिया है। अब हम गैस को कर लेंगे ऑन और इसे हम उबाल आने देंगे। तो अब इसमें उबाल आना शुरू हो गया है तो इसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून जितना दालचीनी का पाउडर। मैंने दालचीनी को पीस के उसका पाउडर बना के यूज़ किया है और हाफ टी स्पून जितना मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर डाला है। हम डालेंगे 4 मुनक्का। अगर मुनक्का आपके पास नहीं है तो किशमिश का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने मुनक्के को बीच से कट करके यूज़ किया है। 1 इंच का अदरक लेंगे और उसे भी छिलके उतार के क्लीन करके छिलके उतार लें। उसके बाद कट करके पानी में डाल दें और इसे डालेंगे 7 से 8 तुलसी के पत्ते। इसे हम पूरा अच्छे से तोड़ के डालेंगे ताकि तुलसी का रस पूरे पानी में मिल जाए और इसका हमें सारा बेनिफिट आराम से मिल सके। हम इसे हिला लेंगे और फ्रेंड्स अब हम इसे ढक देंगे और ढक करके हम इसे 10 से 15 मिनट लो फ्लेम पे उबालेंगे। 15 मिनट हो गया है। अब हम खोल लेंगे, गैस को कर देंगे बंद और इसमें 1 टेबल स्पून जितना हम गुड़ डाल देंगे। अगर आप गुड़ डालना नहीं चाहते हैं तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। उसे ढक के फिर 5 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। अब 5 मिनट हो गया है तो मैंने खोल लिया है और इसे थोड़ा हिला लिया है।
अब इसे 2 कप में हम छान लेंगे। फ्रेंड्स, kadha गर्मा गर्म ही आपको पीना है, इसलिए गर्म गर्म ही आप इसे सर्व करें। और फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा immunity booster भी है, आप इसे इन दिनों ज़रूर ट्राई करें, आपका इम्यूनिटी बूस्ट करेगा। और अगर आपके गले में खराश है, कोई भी परेशानी है गले से रिलेटेड, सब दूर करेगा। अगर आपके पास तुलसी अवेलेबल नहीं है तो ये तुलसी का अर्क भी मार्केट में बहुत आसानी से अवेलेबल है। ये बहुत दिनों तक चलता है, सिर्फ 5 बूंद ही आपको यूज़ करना है। फ्रेंड्स, ये आप ट्राई करें, अगर आपके लिए यूज़फुल होता है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दिन भर में आप इसे 2 बार पिए। अगर गले में किसी तरीके का इन्फेक्शन है तो वो भी इससे चला जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि ये टिप्स आपको पसंद आया होगा। तो बस लाइक करें, सब्सक्राइब।